नमस्कार, मैं रेमी वासो सिन्हा, सारेकामा म्योजिक अकेड़वी की ओर से आप सबका स्वावत करती हूँ, गुरु आप श्री गुरु मत्रु ने, ये मेरा आपके साथ पहला इंट्रेक्शन है, दोस्तों, आज मैं आपको संगीत में चार प्रमुक अबयब, हैनी आस्पे लीड में, L stands for learning, या listening, E is enjoyment, A is art, क्योंगी संगीत एक art form है, performing art, and D is nothing but discipline, so L, E, A, D, लीड, इस लीड में से, आज मैं आपके साथ L, यानी, listening की सबसे जादा बात करूँगे, दोस्तों, संगीत को गुरुम की शिश्या कह जाता है, यानी गुरुम गाता है, और शिश्य उसको सुनता है, एक artist, जितना अच्छा लिस्नर होता है, उतना अच्छा संगीत कार होता है, उसकी सुनने की क्षमता, जितनी प्रघार होती है, उतना जाधा अच्छा हो, उसको रिप्रोड्योस नहीं गा के बता सकता है। इसी कारण से लीड में मैंने आज एल की बात के। संदीत सुनने की जो कला है, वो है एक ही चीज को बार बार सुनना। बहुत बार सुनने के बाद वो हमारे मस्तिष्क में यानि ब्रेन में रेजिस्टर होता है। तक पश्चात उसके बाद जब हम गाने बैठते हैं, वो ब्रेन से वो सिग्नल सीधे हमारे गले में आता है। और वो गला तक उसको रिप्रोड्यूस करता है। तो आज का मेरा मंत्र यह है। आज की कड़े में इतना ही। अगली बार इसे श्विंखला में आपसे फिर से मनापात होगी। धन्यवाद।